हलो मेरा नाम दॉक्टर दीपक कड़कर है मैं मनोविकार सेख्षोग सम्मोहन और नशामुक्त अग्य हूँ वैसे एनलपी ट्रेनर और कोच हूँ मैं आधाने वाला हूँ आज आपको सबकॉंशेस माइन का बर्निंग डिजायर जीतने के लिए जीत हासिल करने के लिए सफलता प्राप्त करने के लिए बर्निंग डिजायर होना बहुत जरूरी है हर एक को मतलब कॉंशेस माइन में हर एक को जीत चाहिए हर एक को सफलता चाहिए Consciously हर आदमी बलते हैं मुझे ये चाहिए मुझे वो चाहिए मुझे वो चाहिए मगर actually subconscious mind में उसके burning desire deep rooted है की नहीं है वो महत वगाए अब burning desire मतलब क्या है एक वेक्ति था उसको ऐसा मालम पढ़ा है कि भई एक गुरु है वो 2000 किलोमेटर दूर रहता है उसके गाउं से नदी किनारे आश्रम में और वो तीर कमान बहुत ही अच्छा सिखाता है तो इसने सोचा है लगतीने कि भई वो गुरु के पास में हम ये धनुर विद्या सिखने के लिए जाएंगे और वहाँ उसमें महारत हासिल करेंगे तो इसलिए वो महारत हासिल करने के लिए 2000 किलोमेटर दूर अपना घरदार छोड़के सब छोड़के उसके पास में गया कि कितना भी दिन लगेंगा तो मैं वहाँ जाके रहूँगा और मैं वहां महारत हासिल करूँगा धन्दु विद्या में तीर कमान में वह वह गुरू के पास में गया उसने बोला कि मैं आप से सीखना चाहता हूं और मुझे मास्ट्री चाहिए इसमें महारत चाहिए हासिल करना है मुझे और तीर कमांधर में विद्या सीखने की है मैं वो गुरू ने बोला कि मैं काईपर से समझू कि तू सच्ची तरी इच्छा है सच्ची इच्छा है मैं इसले तो मैं इतनी दूर आया हूँ मैं घरदार छोड़ दिया बच्चों को छोड़ दिया बीबी को छोड़ दिया सब कुछ छोड़ के मैं अभी आ रहा हूँ और अभी आप जितने दिन बोलेंगे उत्ती दिन रहूँगा आपकी सेवा करोंगा मेरी इच्छा है करके तो मैं आ गया तो लोग ठीक है वो समझ में आ है तो ऐसा कर अपन बात करते-करते आ गया और अंदर गया यहां तक आ गया पेट तक आ गया सिर्जे तक आ गया जैसा यहां तक पानी आ गया दोनों यहां तक पानी में अंदर गये वो गुरू ने उसके बाल पकड़ और उसको जोर से नीचे दबा दिया पानी में चैसे उसको पाने में दबा दिया वो तरफर, तरफर, तरफर कर रहा है एक सास के लिए और उसको लगरा था कि अभी मर जाओंगा पता नहीं यह गूरू मतलब है कोने क्या है उसको कोई सोचना नहीं था कुछ नहीं था उसको अगर आपन मर जाएंगे तब तो ने गुर ने उसको बाहर निकाला फिर यसे ही बाहर निकाला तो उसने पहले एक सास लिया जोर से फिर बाहर आया उसने पूछा गुरू आप क्या कर रहे थे मैं तो आपके पास में धन्रविद्या सीखने के लिए हैं आप तो मेरे को मारने लगे मैं तो मर जाता था भी बोले मैं तरी परिक्षा ले रहा था जब अंदर है और जब मैंने तरह सिर पाने में डूबा दिया तो उससे मैं आपको चाहिए क्या था एक चीज ऐसे कुंसे जाए थी आपको कि जो यदि ना मिलती तो आप मर जाते थे भोले मुझे एक चीज ऐसी जाए थी कि एक सास मुझे होना चाहिए और यदि वो नहीं मिलता तो मैं मर जाता था कि बस पूले यदि तुमको यह इच्खा है, न स्दृत मेरा को सिंखने का है, तो वह एकास को जितना होत्व है हितनी होत्व होत्व ह Recht कि अंधु बाकी मुझे कारण मुधे कहाaya बीबी बच्चें चोड़के निल्ज लिए मुर्चे राए इस लिए मीरी डिजार है पैसना नहीं को एक सास लेना यतना महत वका उतना सफलत आपना महतवाध तुम मेरे पास में आई के हम फोकस नहीं रहते उतनी बदनी डिसियार नहीं रहती विछली ठोते हैं उसमें प्राप्बलम आदाए कलपना हरो कि आपके घर में भगवान करें ऐसा नहों है आपके घर में कोई एकदम सीरियस बीमार हो चुका है उसको एटक आया है समझो हार्ट अटक डॉक्टर है डॉक्टर ने बोला कि वह एक दवाई लाना है और यह दवाई देड़ हजार रुपे की मिलती है और यहां से दस किलोमेटर दूर केमिश शाओ पे वहां से मतलब लानी पड़ेंगी यह दवाई ता आपको जल्दी जाना है और आप आदे गूंटे में आते हैं तो यह जान बच जाएंगी ने तो मर जाएंगा पेशंट तो आपने तुरंक अपनी गाड़े निका ली दोजार रुप अधिक इच्छा होंगी मैं समोसा खान लुबहुत लगी है तो बिल्कुल ने क्योंकि अपनी दिमांग में होगा शौप में जाना और दबाई लाना समोसा में आप अर आगे जाते हैं और अभीताब बच्छन का रोडश्यो चालुए समझो को इकारण के लिए क्या वह दबाई लाना आप आगे जा रहे कोई आटो वाले ने आपके बाई को धड़क दे दिया वह चिला रहा आटो वाला बोलता मेरे को 200 रुपे होना है मेरा नुकसान हो गया क्या आप जगरेंगे कि में दूंगा नहीं गल्ती किसकी है आप बोलेंगे 200 रुपे लेले मुझे आप उप जाने दे आप और फटा फट निकल जाएंगे वह दबाई वाले के पास में जाएंगे बोलता है कि देड़ है रुपी की दवए है 2000 कि नूट आप उसको दे रहे मेरे पास में चेंज नहीं है तो क्या भूंड़ने के मेरे कुछ चेंज होना और मेरे को 500 रुप ब आप इतना फोकस है तो आपको सफलता मिलने हैं सक्सेस्फुल होना ही आपने क्योंकि हमारे में बहुत सारे चित्त विचलित करने वाले बहुत सारे इंट्रक्शन्स डिस्ट्रेक्शन्स आते रहते हैं और वहाम चले जाते हैं गौमन इंट्रक्शन्स क्या होता है WhatsApp, Mobiles, Facebook, YouTube, WhatsApp के तक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक-टक वह आपने मावे लेके जाते थे कोई भी किले के उपर तो किले की उपर सब मालों को उतार दिया उपर जाके तो पीछे के जो रस्ऩीं काई डालते थे, वह फुश組 Razh nadle शैंसाइब कि अभी आपको मारना है ऻामरना है और वह गता है की जो क्योंकि एधी वह पिछे की जो रस्य है और जो रॉप है वो इधी काच नहीं धेया तो हो सकता है कि जो अपने मिल्ट्री है वे थी शेटरू ने ज़िवात ज़्ला मारा किया तो भाग जएंगी और नीचे उतरएंगी अभी नीचे उतरने को दोर तो जब आपके मन में आपके फिंकिंग में इतना बर्णिंग बिजार के बरहता है कि नए अमको तो वह सफलता चाहिए चाहिए नो मैंटर ओट तो आपको सफलता मिलेगी तो यह सफलता का राज और वो subconscious mind में यह आपने वो belief पकका बठा दिया कि मेरे को सफलता चाहिए चाहिए कोई भी हालत में और subconscious mind में वो उसका programming कर दिया तो subconscious mind ही आपको सफलता के तरफ लेके जाएगा subconscious mind आपको चूपने बैठने देगा subconscious mind आपसे action करवा के लेगा आप automatically action करते रहेंगे और आपको सफलता मिलेगी तो वो belief कि मैं determined हूँ मैं वचन बद्द हूँ वचन बद्द आए no matter what मुझे सफलता हासिल करनी है और मैं जीत के रहूँगा सफलता मिलेगी मिलेगी no matter what यह subconscious mind में belief बैड़ गया तो जीत आपके दम पैर चुलेगी तो जो जो लोग जूँज रहे है इसके लिए सफलता के लिए उनको जरूर वीडियो शेयर करो आपके पास में आजू बाजू में आपके मित्र लोग जो होंगे जिनको सफलता नहीं मिल रही है उनको आयना होंगा ये वीडियो कि वे अपने को सफलता क्यों नहीं मिलती है उतना determination, dedication अपना है क्या आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सबस्क्राइब करो सबस्क्राइब करने के बाद में बेल आइक ओन आते है उसके उपर हिट करो ताकि हर अपने में वीडियो लालता हूं आपको नए नए वीडियो आते जाएंगे So thank you very much